एक छोटा सा गांव था, जहां एक प्यारा सा लड़का रहता था, जिसका नाम रोहन था। रोहन हमेशा खुश रहता था, लेकिन उसके पास कोई दोस्त नहीं था। उसकी इच्छा थी कि उसका कोई सच्चा दोस्त हो, जिसके साथ वो अपने दिल की बातें कर सके। डॉट एक दिन रोहन अपने घर के पास के जंगल में खेल रहा था। अचानक उससे झाड़ियों के पीछे से एक कमजोर सी आवाज सुनाई दी। उसने ध्यान से सुना और उस दिशा में बढ़ा। वहां उसने देखा कि एक छोटा सा कुत्ते का पिल्ल कांपते हुए बैठा था। पिल्ल बहुत ही प्यारा था, लेकिन डर से कांप रहा था। रोहन ने उसे देखा और ट्यूरेंट हाई यूज अपनी गोद में उठा लिया। पिल ने ट्यूरेंट हाई अपनी छोटी सी पूंछ हिलाई और रोहन की और प्यार भरी नजरों से देखा। डॉट रोहन ने उसे अपने घर ले जाने का फैसला किया। उसने अपनी माँ से पिल को रखने की इजाजत मांगी और माँ ने सहमति दे दी। रोहन ने उसका नाम टॉमी रखा। टॉमी और रोहन जल्द ही सबसे अच्छे दोस्त बन गए। वे हर जगह साथ जाते, खेत में दौड़ते, तालाब के पास खेलते और रात को एक ही बिस्तर पर सोते। डॉट टॉमी धीरे धीरे बड़ा होने लगा और उसकी और रोहन की दोस्ती और भी गहरी हो गई। लेकिन एक दिन गांव में एक बड़ी समस्या आ गई। गांव के पास वेल जंगल में एक बड़ा और खतरनाक जंगली जानवर आ गया था, जो गांव के मवेशी को नुकसान पहुंचा रहा था। गांव वाले बहुत चिंतित थे, लेकिन किसी के पास भी उस जानवर से निपटने का उपाय नहीं था। डॉट एक रात जब सब लोग सो रहे थे, रोहन को टॉमी की भौंकने की आवाज सुनाई दी। वो जल्दी से उठा और देखा कि टॉमी दरवाजे के पास खड़ा था। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। रोहन ने दरवाजा खोला और टॉमी ट्यूरेंट जंगल की ओर भागा। रोहन भी उसके पीछे दौड़ा। डॉट जंगल में पहुंचते ही रोहन ने देखा कि वही खतरनाक जानवर एक मवेशी पर हमला करने वाला था। लेकिन टॉमी ने बिना किसी दार के उस जानवर पर झपटा मारा और उसे वहां से भगा दिया। रोहन को अपने प्यारे दोस्त पर गर्व हुआ। उस दिन के बाद गांव वालों ने टॉमी को हीरो मान लिया।